फ्रेंड्स, हमेशा आप रेस्टोरेंट वगैरह में जाते हैं तो आप paneer kulcha खाते हैं या छोले कुलचे खाते हैं, लेकिन आज मैं आपके लिए बनाऊंगी बहुत ही टेस्टी पनीर स्टफ़ kulcha की रेसिपी, जो खाने में तो स्वादिष्ट है ही दोस्तों और एकदम यूनिक रेसिपी है जो देखने में इतनी सुंदर लगती है और इसे बनाना बहुत आसान है। आप घर में इसे कभी भी बना के खा सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं stuff kulcha paneer. Stuff paneer kulcha बनाने के लिए दोस्तों मैंने यहाँ पे कुछ सामान लिया है। तो देखिए इस तरह से ये kulcha मैंने लिए, ये मार्केट में आपको आसानी से मिल जाते हैं। थोड़े फ्लफी फूले फूले kulcha आते हैं क्योंकि इसको हम स्टफ़ करके बनाएंगे तो थोड़े फूले हुए कुलचे ही आपको लेने हैं। 200 ग्राम पनीर लिया जिसको मैंने छोटे टुकड़ों में काट लिया है। एक पत्ता गोभी जिसे एकदम छोटे टुकड़ों में मैंने काटा है। एक हरी मिर्ची उसे भी हमने कट कर लिया। दो बड़े चम्मच हमने ली है चीज़, एक बड़ा प्याज जिसे बारीक चॉप किया और दो बड़े चम्मच पत्ता गोभी बारीक चॉप की हुई। अगर इसमें से आप कोई सब्जी नहीं खाते हैं तो आप उसे स्किप कर सकते हैं। गैस पे कोई भी कढ़ाई या पैन चढ़ा लेंगे तो उसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल। तो सबसे पहले हम बना रहे हैं स्टफिंग। तो सारी सब्जियां जो हमने ली थी, हरी मिर्ची, बारीक चॉप किया हुआ प्याज, शिमला मिर्ची, वो सभी हम इसमें डाल देंगे। पत्ता गोभी, अगर आप पत्ता गोभी खाना पसंद नहीं करते तो आप सिर्फ प्याज या शिमला मिर्ची से भी स्टफिंग तैयार कर सकते हैं और जो लोग प्याज नहीं खाते वो बिना प्याज के भी बना सकते हैं। अब हमने जो बारीक कट करके 200 ग्राम पनीर रखा था वो इसमें डाल देंगे, क्योंकि paneer stuffing kulcha है फ्रेंड्स तो पनीर की मात्रा थोड़ी ज़्यादा ही रहेगी। अब इसे एक बार चम्मच से अच्छे से चला लेंगे और गैस का फ्लेम आपको मीडियम टू हाई रखना है। पाँच मिनट में स्टफिंग बन जाएगी। अब इसमें मैं डालूंगी एक बड़ा चम्मच रेड चिली सॉस और एक बड़ा चम्मच टमाटो सॉस। आपको सॉस की मात्रा बहुत ज़्यादा भी नहीं डालनी और बहुत कम भी नहीं डालनी। अब आधी छोटी चम्मच हम डालेंगे विनेगर यानी कि सिरका। इसमें हम सोया सॉस नहीं डालेंगे दोस्तों। विनेगर डालने के बाद में इसमें मैं डालूंगी आधी छोटी चम्मच के करीब शेजवान सॉस। सॉस आप अपनी पसंद से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो आप शेजवान सॉस को स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि शेजवान सॉस थोड़ा स्पाइसी होता है तो छोटे बच्चे स्टफिंग उन्हें स्पाइसी लगेगी तो नहीं खा पाएंगे। अब इस स्टफिंग में मैं डालूंगी एक चम्मच मिक्स हर्ब। अगर आपके पास मिक्स हर्ब नहीं है तो आप इसकी जगह आधी छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। मिक्स हर्ब डालने के बाद दोस्तों इसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच चीज़। मैंने यहाँ पे नमक का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है क्योंकि चीज़ में भी नमक होता है और टम और सॉसेस वगैरह जो हमने डाले हैं, शेजवान सॉस और रेड चिली सॉस, उसमें भी नमक होता है। तो स्टफिंग एकदम परफेक्ट बनी है। आपको अब इसमें कुछ भी नहीं डालना है। इस चीज़ का आपको ध्यान देना है कि आपको इसमें नमक नहीं डालना। स्टफिंग हमारी तैयार है।
अब चलिए हम kulcha स्टफ़ कर लेते हैं। दोस्तों, क्योंकि ये kulcha बहुत सॉफ्ट होते हैं तो आप इसे बीच से कट करते समय ध्यान दीजिएगा कि ये कहीं से टूटे नहीं। और इस तरह से हमें kulcha को एक चक्कू की सहायता से जिस तरह से हम पाव को बीच से कट करते हैं वैसे ही हमें kulcha को एकदम धीरे धीरे कट कर लेना है। Kulcha बहुत सॉफ्ट होते हैं, इसीलिए इसे कट करते समय थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत पड़ती है। तो दोनों kulcha को आप इसी तरह से बीच से कट कर लीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे दोनों kulcha को बीच से कट कर लिया है। अब जो स्टफिंग हमने बनाई है वो गर्मा गर्म स्टफिंग हम इस कुलचे के ऊपर रख देंगे। बहुत अच्छे से ये स्टफ paneer kulcha है फ्रेंड, इसीलिए आपको स्टफिंग में बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करनी, ताकि जब आप इसे खाएं तो लगे हाँ हम स्टफ kulcha खा रहे हैं। तो फ्रेंड, बिल्कुल यूनिक रेसिपी है, आप इसे कभी भी बना के खाइए, ब्रेकफास्ट में, शाम के स्नैक्स में, या आपके घर में कुछ भी गेट टुगेदर, किट्टी पार्टी वगैरह, तब भी आप ये वाली स्टफ paneer kulcha की रेसिपी बना सकते हैं। दोस्तों, दोनों kulcha में मैं एकदम अच्छे से स्टफिंग को लगा देती हूँ और ऊपर से जो कट किया हुआ भाग है उसको आपको बस रखना है। कोई भी सॉस या बटर आपको kulcha में नहीं लगाना है, क्योंकि सभी चीज़ें हमने स्टफिंग में अच्छे से डाल दी है। अब इसे आप चाहें तो कढ़ाई, पैन या तवे पे सेक सकते हैं, लेकिन आज मैं इसे ग्रिलर में सेकूंगी, क्योंकि ग्रिलर में सेकने से बहुत ही अच्छा सिकेगा भी kulcha और देखने में भी सुंदर लगता है। तो थोड़ा सा मैं बटर लगा दूंगी, थोड़ा सा बटर हम ग्रिलर में भी लगा देंगे। आप कोई भी ब्रश या चम्मच की सहायता से, अगर आपके पास ग्रिलर वाला तवा है उस पर भी आप ये स्टफ paneer kulcha सेक सकते हैं। अगर आपके पास ग्रिलर नहीं है तो आप नॉर्मली इसे तवे पे सेक कर भी खा सकते हैं। तो दोस्तों, इसे आपको एकदम से बंद नहीं करना है, बस इसी तरह से आपको इसे ढक देना है ताकि ये पूरी तरह से अंदर से चिपके नहीं। ग्रीन लाइट आने के बाद आपको ओपन करेंगे तो देखेंगे kulcha बहुत अच्छा सिक के तैयार हुआ है। फ्रेंड्स, ये देखिए गर्मा गर्म पनीर स्टफ kulcha बनके तैयार है। इसी तरह से मैं दूसरा kulcha भी सेक लेती हूँ। तो दोस्तों, गर्मा गर्म पनीर स्टफ kulcha बनाएं, खाएं और इसे आप बीच से कट कर दीजिए। और कोई भी गेस्ट या मेहमान को जब आप ये वाला kulcha सर्व करेंगे तो वो आपकी तारीफ़ किए बगैर नहीं रहेंगे। तो दोस्तों, ये रेसिपी आपको कैसे लगी जल्दी जल्दी कमेंट करके बताएं। पनीर स्टफ kulcha जितना ज़्यादा बनाने में आसान है उतना ही ज़्यादा ये खाने में टेस्टी है दोस्तों। तो एक बार आप ये न्यू रेसिपी ट्राई ज़रूर करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। और मेरे चैनल Monika Agarwal को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप मेरी आने वाली कोई भी रेसिपी मिस ना करें। मिलते हैं न्यू रेसिपी के साथ। Bye bye.